हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। देखिए आज हम करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 8.1 का, यानी trigonometry का फर्स्ट एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन। क्या कहता है, आपको बताना है कि जो पांचों स्टेटमेंट्स दिए आपके सामने ये ट्रू है या फॉल्स है, ट्रू है या फिर फॉल्स है। और उसके साथ आपको जस्टिफाई करना है एग्जाम्पल्स के थ्रू, किसी स्टेटमेंट के थ्रू आपको बता देना है कि ये सही है या गलत है। स्टार्ट किया जाए। देखिए पहला क्वेश्चन क्या कहता है, कहता है कि टेन थीटा या फिर टेन ए की वैल्यू हमेशा जो है लेस देन वन आएगी। क्या ये पॉसिबल है? है तो भी बताइए, नहीं है तो भी बताइए। देखिए आपको मैं एक नॉर्मल बताता हूँ। टेन ए, टेन थीटा को, टेन ए को आप लिख सकते हो परपेंडिकुलर बाय बेस, ठीक है। मान लीजिए एक एग्जाम्पल के लिए परपेंडिकुलर मैंने आपको दे दिया फोर सेंटीमीटर, बेस मैंने आपको दे दिया टू सेंटीमीटर, ठीक है। चाहे एक काम करते हैं, अच्छा चलिए ले लिया। तो इस, इस केस के लिए क्या हो जाएगा, देखिए पहला केस हम ले रहे हैं, ठीक है, टेन ए परपेंडिकुलर फोर है तो ये हो जाएगा आपके पास फोर, बेस टू है टू, तो ये कितना हो गया फोर टू ज़ा टू, यानी टेन ए की वैल्यू देखिए ये ग्रेटर देन वन हो रहा है ना, ठीक है। दूसरा केस ले लेते हैं, फिर से टेन ए की वैल्यू क्या है पी अपॉन बी। इस बार मान लेते हैं परपेंडिकुलर की वैल्यू हमारे पास है एट सेंटीमीटर, बेस की वैल्यू हमारे पास टेन सेंटीमीटर। वैल्यू पुट करते हैं एट अपॉन टेन, इसको जब आप कट करोगे तो ये आ जाएगा आपके पास जीरो पॉइंट एट। ये तो देखिए लेस देन वन हो रहा है, समझ रहे हो आप। तीसरा केस ले लेते हैं, मान टेन थीटा की वैल्यू तो वही रहेगी, tan A is equal to P upon B. मान लो इस बार हमने ये देखो ये पहला केस है, कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। ये हमारा दूसरा केस था, ठीक है। अच्छा ये भी पहले केस के अंदर ही आ रहा है, समझ रहे हो। और तीसरा केस है, मान लो इस केस के लिए परपेंडिकुलर हमने ले लिया सिक्स, बेस भी ले लिया सिक्स, तो ये क्या हो जाएगा, तो देखो अगर इसको निकालोगे तो सिक्स अपॉन सिक्स, तो ये क्या हो गया वन, सिक्स वन जो सिक्स होगा ना। यानी देखो आपने क्या देखा कि टेन ए की वैल्यू वन भी आई, ग्रेटर देन वन भी आया, ये देखो टू ग्रेटर देन वन है, और लेस देन वन भी आया है। देखो जीरो पॉइंट एट जो है आपका लेस देन वन है, टू ग्रेटर देन वन है, यानी तीनों केस आ रहा है हमारे। ये डिपेंड किस पे कर रहा है कि परपेंडिकुलर और बेस में बड़ा कौन है छोटा कौन है। तो बस आपको, और यहाँ स्टेटमेंट क्या कह रहा है ये आपका ये जो है ऑलवेज लेस देन वन, ऐसा पॉसिबल है कि आप ऑलवेज तो नहीं है, तो आप ये एग्जाम्पल्स के थ्रू अगर ये एग्जाम में बाई चांस ये क्वेश्चन आता है तो आप ऐसा एग्जाम्पल दोगे और लिखोगे कि it is not the case, कि परपेंडिकुलर बेस में बड़ा कौन है छोटा कौन है उस पर निर्भर करता है कि tan थीटा की वैल्यू क्या आएगी। आई होप ये पहला पार्ट क्लियर हुआ होगा। चलिए दूसरे पार्ट में चलते हैं। Sec A is equal to twelve by five दे रखा है। देखिए क्या है आपके पास, sec A is equal to, second question चल रहा है ये ट्वेल्व अपॉन फाइव, किसके लिए, for some value of angle, मतलब कोई भी एंगल है उससे कोई मतलब नहीं है। तो देखिए सेक का वैल्यू क्या होता है, सेक थीटा का अगर फॉर्मूला देखें तो देखिए ये देखिए यहाँ पर क्या है, H upon B, H upon B. Normally सोचो अगर कोई ट्रायंगल है, ठीक है, ये रहा हमारा एंगल ए, ये रहा बी, ये रहा सी, यहाँ 90 बन रहा है। देखो एच इसको कहोगे आप, इसके लिए बी क्या हो, इसके लिए परपेंडिकुलर ये सामने वाला होगा, बेस ये होगा। हमेशा एक चीज़ आपको शायद ये नोटिस हुई हो या नहीं हुई, मैं बता देता हूँ कि किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में एच जो होता है हमेशा सबसे बड़ा होता है, यानी परपेंडिकुलर से भी बड़ा होगा और एच जो है बेस से भी बड़ा होगा। बाकी परपेंडिकुलर बेस इक्वल भी हो सकते हैं, अलग हो सकते हैं, परपेंडिकुलर बड़ा हो सकता है बेस से, बेस छोट, बेस बड़ा हो सकता है परपेंडिकुलर से, कुछ भी हो सकता है, लेकिन एच जो होगा हमेशा पी से ही बड़ा होगा, बेस से भी बड़ा होगा। तो सोचो ये जो सिचुएशन दिया हुआ है आपके पास ट्वेल्व अपॉन फाइव, ये तो सही दिया है ना। देखिए एच ट्वेल्व दिया हुआ है, बेस जो है फाइव दिया हुआ है, समझ रहे हो आप, यानी कि हियर एच जो है जो कि ट्वेल्व है इज ग्रेटर देन फाइव, जो कि which is greater than base जो कि फाइव है, लिख दोगे विच इज ट्रू। समझ में आ रही बात? यही अगर आपको दिया हुआ रहता, मान लीजिए सेक ए के जगह फाइव अपॉन ट्वेल्व, ठीक है, तो आप लिखते H upon B is equal to five upon twelve, तो इसका स्टेटमेंट क्या लिखते, here H five is less than base which is twelve, जो कि कभी पॉसिबल नहीं हो सकता कि हाइपोटेन्यूज जो है कभी भी बेस से छोटा नहीं हो सकता, which is never possible, never possible. ठीक है, आपको मैंने दोनों केसेस समझा दिए, हेंस इट इज फॉल्स। ये, ये अगर ये सिचुएशन दिया होता तो, ये अगर दिया होता तो, तो ये आपका आंसर नहीं, आपका आंसर ये है ट्रू, क्योंकि आपको दिया हुआ है twelve point five. I hope ये क्वेश्चन भी समझ में आया हो आपको। चलिए आई थिंक ये, ये दो क्वेश्चन पे ही हम एंड करते हैं, काफ़ी लंबी वीडियो हो रही है, तो बाकी तीन क्वेश्चंस जो बचे हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, 11 का थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ पार्ट। आई होप आपको फर्स्ट और सेकंड पार्ट आसानी से समझ में आया हो। कोई डाउट लगे बिंदास पूछिएगा कमेंट में, मैं ज़रूर आंसर करूँगा। ठीक है, टेक केयर, बाय बाय।